बच्चों, आज हम पढ़ेंगे NCERT class 8 की हिंदी की पाठ्य पुस्तक जिसका नाम है वसंत भाग 3, और इस पुस्तक का पांचवा पाठ है जिसका शीर्षक है chittiyon ki anuthi duniya. इस पाठ को लिखा है लेखक अरविंद कुमार सिंह ने। आज हम देखने वाले हैं इस पाठ पर आधारित अभ्यास, प्रश्न एवं उत्तर। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले अभ्यास, प्रश्न एवं उत्तर जिन शीर्षकों के अंतर्गत हम देखेंगे वो शीर्षक हैं। पहला है पाठ पर आधारित क्विज, जो कि बहुविकल्पीय प्रश्न के रूप में होगा। दूसरा है पाठ से संबंधित अतिरिक्त प्रश्न और उनके उत्तर भी आपको इसी वीडियो में मिल जाएंगे। तीसरा है भाषा की बात, जो आधारित है व्याकरणिक प्रश्नों पर। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला है दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनिए। यहाँ पर एक प्रश्न दिया जाएगा, उससे संबंधित चार विकल्प आपको दिए जाएंगे, उनमें से एक जो सबसे सही विकल्प है उस पर आपको निशान लगाना है। इस वीडियो में जितने भी प्रश्न दिए गए हैं सबके उत्तर आपको यही मिल जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, पत्र किसे सहेज कर रखते हैं? विकल्प कुछ इस तरह से हैं: क मुस्कुराहट को, ख दुखों को, ग यादों को, घ गुस्से को। सही उत्तर है ग यादों को। दूसरा है, पत्र किसे कहते हैं? विकल्प हैं क समाचार पत्र को, ख पोस्ट कार्ड को, ग पत्रिका को और घ लिखित रूप को। तो यहाँ सही उत्तर है घ लिखित रूप को। तीसरा प्रश्न है, तमिल में पत्र को क्या कहते हैं? विकल्प हैं क कडिद, ख पत्रम, ग कागद, घ उत्तरम। सही उत्तर है क कडिद। चौथा प्रश्न है, आधुनिक संचार साधनों के होने के बाद भी पत्रों को महत्वपूर्ण क्यों माना गया है? विकल्प हैं क हमेशा संभाल कर रखे जा सकते हैं, ख हमारी भावनाओं को उजागर करते हैं, ग गोपनीय रूप में रखे जा सकते हैं, घ उपर्युक्त सभी। सही उत्तर है घ उपर्युक्त सभी। पांचवा प्रश्न है, भारत में हर रोज कितनी चिट्ठियां डाक में डाली जाती हैं? विकल्प हैं क 4 करोड़ चिट्ठियां, ख 3 करोड़ चिट्ठियां, ग 4.5 करोड़ चिट्ठियां, घ 5 करोड़ चिट्ठियां। सही उत्तर है ग 4.5 करोड़ चिट्ठियां। छठवां प्रश्न है, हजारों सालों तक पत्र पहुंचाने का काम कौन किया करते थे? विकल्प हैं क सिपाही और घोड़े, ख राजा के मंत्री, ग हरकारे और घोड़े, घ डाकिए। सही उत्तर है ग हरकारे और घोड़े। सातवां प्रश्न है, संचार के किन साधनों ने दुनिया को बदल दिया?
विकल्प हैं क टेलीफोन, ख वायरलेस, ग रेडार, घ उपर्युक्त सभी। सही उत्तर है घ उपर्युक्त सभी। आठवां प्रश्न है, किस क्षेत्र में डाक चिट्ठियों का चलन सबसे अधिक है? विकल्प हैं क राजनैतिक क्षेत्र में, ख व्यापारिक क्षेत्र में, ग सामाजिक क्षेत्र में, घ धार्मिक क्षेत्र में। सही उत्तर है ख व्यापारिक क्षेत्र में। नौवां प्रश्न है, पत्र संस्कृति को विकसित करने के लिए स्कूली पाठ्यक्रम में किस विषय को शामिल किया गया? विकल्प हैं क व्याकरणिक विषय, ख रचनात्मक लेखन विषय, ग पत्र लेखन विषय, घ साहित्यिक विषय। सही उत्तर है ग पत्र लेखन विषय। दसवां प्रश्न है, विश्व डाक संघ की ओर से बच्चों के लिए पत्र लेखन प्रतियोगिताएं कब से शुरू की गईं? विकल्प कुछ इस तरह से हैं, क सन 1970, ख सन 1971, ग सन उन्नीस सौ उनहत्तर, घ सन उन्नीस सौ बहत्तर। सही उत्तर है घ सन उन्नीस सौ बहत्तर। ग्यारहवां प्रश्न है, कौन सी दुनिया आज भी चिट्ठियों से ही चल रही है? विकल्प हैं क शहरी दुनिया, ख देहाती दुनिया, ग आदिवासियों की दुनिया, घ पिछड़ी जातियों की दुनिया। सही उत्तर है ख देहाती दुनिया। बारहवां प्रश्न है, चिट्ठियों की तेजी को किसने रोका है? विकल्प हैं क फैक्स, ईमेल, टेलीफोन, मोबाइल ने, ख सरकारी कार्यालयों ने, ग विदेशी सभ्यता ने, घ सामाजिक संस्थानों ने। सही उत्तर है क फैक्स, ईमेल, टेलीफोन, मोबाइल ने। तेरहवां प्रश्न है, रेलवे और तार से क्या बदलाव आया? विकल्प हैं क संदेश ज्यादा जल्दी पहुंचने लगे, ख पत्र का जवाब भी साथ ही मिल जाता, ग लोगों को रोजगार मिल गया, घ संदेश का महत्व कम हो गया। सही उत्तर है क संदेश ज्यादा जल्दी पहुंचने लगे। चौदहवां प्रश्न है, तार भेजने का कार्य कौन सा विभाग करता है? विकल्प है क डाकघर, ख टेलीफोन विभाग, ग बिजली विभाग, घ तार घर। सही है घ तार घर। पंद्रहवां प्रश्न है, सैनिकों के लिए पत्र का सबसे अधिक महत्व क्यों माना जाता है? विकल्प हैं क प्रियजनों के पत्रों को पढ़कर अपना मन बहलाते हैं, ख संबंधियों के कुशल क्षेम की जानकारी मिलती है, ग सभी इलाकों में फोन या ईमेल की सुविधा नहीं होती है, घ उपर्युक्त सभी। सही उत्तर है घ उपर्युक्त सभी। सोलहवां प्रश्न है, डाक विभाग की क्या विशेषता है? विकल्प हैं क लोगों को जोड़ने का कार्य करते हैं, ख हर व्यक्ति संचार साधन से परिचित है, ग घर घर जाकर डाक पहुंचाती है, घ उपर्युक्त सभी। सही उत्तर है घ उपर्युक्त सभी। सत्रहवां प्रश्न है, लिखित कार्य में गांधी जी को क्यों कुशल माना जाता था?
विकल्प हैं क बहुत सुंदर लिखते थे, ख उल्टे हाथ से लिखते थे, ग वे दोनों हाथों से लिख सकते थे, घ बहुत स्पष्ट लिखते थे। सही उत्तर है ग वे दोनों हाथों से लिख सकते थे। अठारहवां प्रश्न है, मनी ऑर्डर क्या होता है? विकल्प है क धन का ऑर्डर करना, ख किसी छुपे धन का पता लग जाना, ग डाकघर द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर डाकिए द्वारा धन भेजना, घ पत्र पाने के लिए धन देना। सही उत्तर है ग डाकघर द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर डाकिए द्वारा धन भेजना। उन्नीसवां प्रश्न है, गांव और गरीब बस्तियों में डाकिए को किस रूप में देखा जाता है? विकल्प हैं क मददगार के रूप में, ख देवदूत के रूप में, ग देवव्रत के रूप में, घ देवगुरु के रूप में। सही उत्तर है ख देवदूत के रूप में। बीसवां प्रश्न है, गांधी जी द्वारा लिखित जवाबी पत्र को लोग किस चीज के समान मानते थे? विकल्प है क प्रशस्ति पत्र, ख प्रार्थना पत्र, ग नियुक्ति पत्र, घ बधाई पत्र। सही उत्तर है क प्रशस्ति पत्र। तो यहाँ पर बहुविकल्पीय प्रश्न खत्म होते हैं। आइए देखते हैं कुछ प्रश्न और उनके उत्तर। पहला प्रश्न है, डाक व्यवस्था के सुधार और पत्रों को सही दिशा देने के लिए कौन से विशेष प्रयास किए गए? उत्तर है, डाक व्यवस्था के सुधार और पत्रों को सही दिशा देने के लिए बहुत सारे विशेष प्रयास किए गए। स्कूल के पाठ्यक्रमों में पत्र लेखन का विषय शामिल किया गया। सन 1972 से विश्व डाक संघ ने 16 वर्ष से कम आयु वर्ग के बच्चों के लिए पत्र लेखन प्रतियोगिताएं आयोजित करने की शुरुआत की। दूसरा प्रश्न है, डाक विभाग के कर्मचारी कहां-कहां जाकर डाक बांटते हैं? उत्तर है, डाक विभाग के कर्मचारी लोगों को जोड़ने का काम करते हैं। इनकी पहुंच घर-घर तक है। ये चिट्ठियां पहुंचाने शहरी इलाकों में आलिशान हवेलियों से लेकर झोपड़पट्टियों में रहने वाले लोगों तक, दुर्गम जंगलों से घिरे गांव से लेकर बर्फबारी के बीच पहाड़ी इलाकों में रहने वाले लोगों तक, समुद्र तट पर रहने वाले मछुआरों से लेकर रेगिस्तान में बसने वाले लोगों तक उनकी चिट्ठियां पहुंचाते हैं। प्रश्न तीन, देश दुनिया से मिलने वाले पत्रों का जवाब गांधी जी कैसे देते थे? उत्तर है, देश दुनिया से मिलने वाले हर एक पत्र का जवाब गांधी जी अवश्य देते थे। ऐसा कहा जाता है कि जैसे ही गांधी जी को कोई पत्र मिलता था, वह उसी समय उसका जवाब भी लिखने बैठ जाते थे। पत्रों का जवाब भी अपने हाथ से ही लिखा करते थे। जब लिखते लिखते उनका दाहिना हाथ दर्द करने लगता तो वह बाएं हाथ से लिखने में जुट जाते थे। पत्र भेजने वालों को जब गांधी जी का जवाब मिलता तो वह पत्र उनके लिए किसी प्रशस्ति पत्र से कम नहीं होता था।
प्रश्न चार है, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संचार साधनों के विकास के बारे में क्या कहा? उत्तर है, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संचार साधनों के विकास के बारे में कहा था कि हजारों साल तक संचार का साधन केवल हरकारे या फिर तेज दौड़ने वाले घोड़े हुआ करते थे। उसके बाद रेलवे और तार सुविधा के आने पर संचार के क्षेत्र में बहुत बदलाव आया। तार के माध्यम से रेल से भी तेज गति से संवाद पहुंचने का सिलसिला शुरू किया गया। अब टेलीफोन, वायरलेस और भविष्य में रेडार के आने पर दुनिया में बहुत बड़ा बदलाव देखा जाएगा। तो यहाँ पर चारों प्रश्न खत्म होते हैं। आइए देखते हैं तीसरा प्रश्न, भाषा की बात, जो कि व्याकरणिक प्रश्नों पर आधारित है। इसके अंतर्गत पहला प्रश्न है, पत्र शब्द के योग से दस नए शब्द बनाइए। जो उत्तर है वो कुछ इस तरह से है। पहला है पंजीयन पत्र, दूसरा शिकायती पत्र, तीसरा शोक पत्र, चौथा आवेदन पत्र, पांचवा क्षमा याचना पत्र, छठवां संवेदना पत्र, सातवां प्रशंसा पत्र, आठवां जवाबी पत्र, नौवां कार्यालय पत्र और दसवां नियुक्ति पत्र। इसके अंतर्गत दूसरा प्रश्न है, एक प्रत्यय जोड़कर नए शब्द बनाइए। यहाँ पर मूल शब्द दिए गए हैं और इसमें एक प्रत्यय लगाकर नए शब्दों का निर्माण किया गया है। तो पहला है व्यापार धन एक बनता है व्यापारिक, समाज धन एक बनता है सामाजिक, अर्थ धन एक आर्थिक, दिन धन एक दैनिक, परंपरा धन एक पारंपरिक, व्यवहार धन एक व्यवहारिक, साहित्य धन एक साहित्यिक। तो आइए बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। तीसरा प्रश्न संधि पर आधारित है। यहाँ पर संधि के बारे में थोड़ी सी जानकारी पहले हम ले लेते हैं। संधि के तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। इसके बाद स्वर संधि में भी कुछ और भेद होते हैं, जिनमें पहला भेद है दीर्घ संधि। यहाँ पर दीर्घ संधि क्या है, आइए देखते हैं। ह्रस्व या दीर्घ स्वर के बाद यदि ह्रस्व या दीर्घ स्वर आए तो यह आपस में मिलकर दीर्घ स्वर में बदल जाता है। तो इसके नियम कुछ इस तरह से हैं। अ धन अ बनेगा आ, अ धन आ आ, आ धन अ आ, आ धन आ आ। इसी तरह से ई ई के साथ भी यही होगा और उ उ के साथ भी यही नियम इसमें लगेगा। तो आइए देखते हैं दीर्घ संधि के कुछ उदाहरण। पहला है स्वधन अधीन स्वाधीन, हिम धन आलय हिमालय, रवि धन इंद्र रविंद्र, प्रतिधन ईक्षा प्रतीक्षा, वधु धन उत्सव वधूत्सव, भानु धन उदय भानुदय, नारी धन ईश्वर नारीश्वर।
तो ये दीर्घ संधि के कुछ उदाहरण हैं। तो बच्चों, आशा है आप सब लेखक अरविंद कुमार सिंह द्वारा लिखा गया यह पाठ chittiyon ki anuthi duniya से संबंधित इन अभ्यास प्रश्नों को पढ़ने के बाद इस पाठ को और भली-भांति समझ सकेंगे। NCERT class 8 के अन्य पाठों के अभ्यास प्रश्न भी हम आने वाले समय में जरूर पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.